Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग हमारा 100 days of deep learning playlist continue करेंगे और आपको जान करके ये बहुत खुशी होगी कि पिछले 6-8 महीनों से हम जो ट्रांसफॉर्मर्स आर्किटेक्चर पढ़ रहे हैं, आज हम उसका लास्ट वीडियो डिस्कस करने वाले हैं। सो अगर आपको पता होगा, अगर आप ये प्लेलिस्ट फॉलो कर रहे होगे तो पिछले 12-15 वीडियोस जो भी इस प्लेलिस्ट में आए हैं वो Transformer आर्किटेक्चर के ऊपर आए हैं और अभी तक हमने क्या कवर किया वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सो ये हमारा Transformer आर्किटेक्चर का डायग्राम है और मैंने आपको शुरू में बताया था कि मैं एक स्ट्रैटेजी फॉलो करूँगा ये टॉपिक आपको समझाने के लिए, because ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। और स्ट्रैटेजी ये रहेगी कि मैं सीधे आपको एक सिंगल वीडियो में पूरा आर्किटेक्चर ना समझाने के बदले what I will do is कि मैं ब्रेक डाउन करूँगा पूरे के पूरे आर्किटेक्चर को। तो मैंने पहले एनकोडर पढ़ाया आपको। एनकोडर में भी मैंने आपको पहले बताया कि एनकोडर के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, वो कैसे काम करती हैं, और जब वो चीज़ें आपको समझ में आ गई तो फिर मैंने आपको पूरा एनकोडर आर्किटेक्चर पढ़ाया। फिर सेम काम मैंने decoder में भी रिपीट किया। सो decoder में भी जो भी कोर कंपोनेंट्स हैं वो मैंने आपको समझाए, और जब आपको वो समझ में आ गए फिर मैंने आपको decoder का पूरा आर्किटेक्चर समझाया। और इस तरीके से अब हमारे पास पूरा आइडिया है कि Transformer आर्किटेक्चर काम कैसे करता है। बट अगर आपको पता होगा, अगर आपने रियलाइज़ किया होगा तो शायद आपको ये समझ में आ गया होगा कि अभी तक हमने जो भी पढ़ाई की है वो ट्रेनिंग स्टेज के दौरान Transformer कैसे बिहेव करता है उसके बारे में है। हमने अभी तक ये डिस्कशन नहीं किया कि inference के टाइम पे यानी कि प्रिडिक्शन के टाइम पे Transformer आर्किटेक्चर कैसे बिहेव करता है। सो हमारे आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो एग्जैक्टली यही है। हमने सिंस पूरा आर्किटेक्चर पढ़ लिया और हमें सारे कंपोनेंट्स का आइडिया लग चुका है, इस वीडियो में हम लोग फाइनली ये डिस्कस करेंगे कि एक बार जब आपका Transformer model ट्रेन हो जाता है, उसके बाद जब आप उसके थ्रू प्रिडिक्शन कराते हो तो उस प्रिडिक्शन के टाइम पे Transformer का जो आर्किटेक्चर है वो कैसे बिहेव करता है। So the topic of today's video is transformer inference. ठीक है, सो I really hope आपको प्लान ऑफ अटैक समझ में आ गया। अब मैं आपको जल्दी से सेटअप बता देता हूँ इस वीडियो का। सेटअप uh, बहुत सिंपल है। आप ऐसे मान के चलो कि आपको एक मशीन ट्रांसलेशन का टास्क सॉल्व करना था और जो ट्रांसलेशन टास्क है वो बहुत सिंपल इंग्लिश से हिंदी सेंटेंस ट्रांसलेशन का टास्क है, जहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह का डेटा सेट है। आपके पास इनपुट में इंग्लिश सेंटेंस है और आपके पास आउटपुट में हिंदी सेंटेंस है और आपके पास इस तरह के बहुत सारे रोज़ हैं। फिलहाल मैंने सिर्फ यहाँ पे 3 रोज़ दिखाए हैं आपको। आप मान के चलो आपके पास 1 लाख रोज़ हैं।
ठीक है, और आपके पास एक Transformer आर्किटेक्चर है और आपने क्या किया है, इस डेटा के ऊपर इस Transformer आर्किटेक्चर को ट्रेन कराया है। मतलब आपने ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली है और जो भी वेट्स एंड बायसेस की वैल्यू है वो आपको मिल गई है। आपका transformer architecture is ready to do predictions. और अब आपने उससे एक क्वेश्चन पूछा कि मेरे पास ये इंग्लिश सेंटेंस है वी आर फ्रेंड्स, तो बताओ इसका हिंदी ट्रांसलेशन क्या होगा। और अब हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे कि जब आप ये सेंटेंस प्रिडिक्शन के टाइम पे इस Transformer आर्किटेक्चर में डालते हो तो फिर इस आर्किटेक्चर के अंदर होता क्या है। This is the setup that we are going to start this video with. अब हालाँकि मैंने Transformer Inference के टाइम पे कैसे बिहेव करता है ये समझाने के लिए एक डिटेल डायग्राम बना रखा है जो आपकी स्क्रीन पर है, बट इस डायग्राम में डीप डाइव करने के पहले मैं कुछ चीज़ें आपके लिए सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ। उससे क्या फ़ायदा होगा कि जब हम ये डायग्राम डिस्कस करेंगे तो आपको समझने में थोड़ी आसानी होगी। ठीक है, सो मोटे-मोटे शब्दों में अगर मैं बताऊं आपको तो Transformer आर्किटेक्चर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एनकोडर एंड decoder. अब अगर आप बात करो ट्रेनिंग टाइम की और Inference टाइम की, तो आपका जो एनकोडर है वो दोनों ही स्टेजेस में बिल्कुल सेम तरीके से बिहेव करता है। मतलब एनकोडर का जो बिहेवियर है वो ट्रेनिंग के टाइम पे जैसा होता है, Inference के टाइम पे भी बिल्कुल सेम होता है। विच मीन्स हमें आज के वीडियो में एनकोडर के बारे में कोई डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। बट जो मेन डिफरेंस आता है वो आता है decoder की साइड पे। सो decoder का क्या है कि वो ट्रेनिंग के टाइम पे और Inference के टाइम पे अलग-अलग बिहेव करता है। सो सिंस ट्रेनिंग के टाइम पे मेरे पास आउटपुट सेंटेंस जो है, हिंदी का सेंटेंस, उसके सारे के सारे वर्ड्स पहले से मुझे पता है, तो मैं उन सबको एक साथ decoder में भेज सकता हूँ। तो हमारा जो decoder है वो नॉन ऑटो रिग्रेसिव तरीके से बिहेव करता है। ये हमने डिस्कस भी किया था, अ, मास्क्ड सेल्फ अटेंशन वाले वीडियो में। Whereas during the prediction time, inference के टाइम पे क्या होता है कि हमारे पास आउटपुट सेंटेंस तो होता ही नहीं है, वो तो हमें प्रिडिक्ट करना है। तो यहाँ पर आप वन बाय वन प्रिडिक्शन करते हो मल्टीपल टाइम स्टेप्स में। तो यहाँ पे जो आपका decoder है वो ऑटो रिग्रेसिव तरीके से बिहेव करता है। तो यही मेन समरी है जो आपको पहले से पता होनी चाहिए।
एक बार फिर से सिंपल समराइज कर देता हूँ मैं। एनकोडर ट्रेनिंग के टाइम पे और Inference के टाइम पे बिल्कुल सेम तरीके से बिहेव करता है, कुछ भी नया नहीं है सीखने के लिए। बट decoder ट्रेनिंग के टाइम पे नॉन ऑटो रिग्रेसिव तरीके से बिहेव करता है, बट Inference के टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव तरीके से बिहेव करता है, विच मीन्स अब गोइंग फॉरवर्ड हमारा ज़्यादा फोकस decoder की वर्किंग पे होगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं अपने एग्जाम्पल से। हमारे पास ये क्वेरी सेंटेंस है इंग्लिश का, वी आर फ्रेंड्स, और हमें बोला जा रहा है कि आपने जो Transformer आर्किटेक्चर ट्रेन किया है खूब सारे डेटा पे, उसकी हेल्प से इस इंग्लिश सेंटेंस का हिंदी ट्रांसलेशन जनरेट करके बताओ। तो होता क्या है कि सबसे पहले ये सेंटेंस को आप भेजते हो एनकोडर के अंदर। ठीक है, अब जैसा कि मैंने आपको बोल रखा है कि एनकोडर बिल्कुल वैसे ही बिहेव करेगा जैसा ट्रेनिंग के टाइम पे करता था, तो यहाँ पे मैं कुछ डीप नहीं जाने वाला। आपको अगर समझना है तो आप पीछे जाइए, इस प्लेलिस्ट में एनकोडर आर्किटेक्चर बोल करके एक मैंने वीडियो डाला था, आप वो वीडियो देखो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ, आप वही सारे स्टेजेस यहाँ पे फॉलो करते हो। आप सबसे पहले इसको टोकनाइज करते हो, टोकन्स में बांटते हो, तो वी अलग, आर अलग, फ्रेंड्स अलग। उसके बाद तीनों टोकन्स का एम्बेडिंग कैलकुलेट करते हो बिकॉज नंबर्स में कन्वर्ट करना ज़रूरी है। उसके बाद उसमें पोजिशनल एनकोडिंग ऐड करते हो बिकॉज ऑर्डर पता होना चाहिए वर्ड्स का। उसके बाद आप मल्टी हेड अटेंशन में भेजते हो कॉन्टेक्स्ट निकालने के लिए। उसके बाद फीड फॉरवर्ड में भेजते हो नॉन लीनियरिटी इंट्रोड्यूस करने के लिए, और इसके बीच में आप ऐड एंड नॉर्मलाइज करते हो। और ये सारा काम आप कितनी बार करते हो? सिक्स टाइम्स, बिकॉज आपके पास सिक्स एनकोडर ब्लॉक्स हैं। और फाइनली जो सिक्स्थ एनकोडर है उसका आउटपुट आपको यहाँ पे मिलता है। So for every token that you have, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको एक कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मिलता है। सो ये वी के कॉरस्पॉन्डिंग का कॉन्टेक्स्ट वेक्टर है, ये आर के कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्टेक्स्ट वेक्टर है, और ये फ्रेंड्स के कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्टेक्स्ट वेक्टर है। सो नॉट ओनली इनके पास समझ है खुद के वर्ड की, बट इनके पास इस बात की भी समझ है कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ हुए हैं। जैसे वी के पास ये समझ है कि वो आर और फ्रेंड्स के साथ यूज़ हुआ है, आर के पास ये कॉन्टेक्स्ट है कि वो वी और फ्रेंड्स के साथ यूज़ हुआ है, और फ्रेंड्स के पास ये कॉन्टेक्स्ट है कि वो वी और आर के साथ यूज़ हुआ है। सो हम इस स्टेज पर आ चुके हैं जहाँ पर मेरे इंग्लिश सेंटेंस को मेरे Transformer ने समझ लिया है।
अब यहाँ से काम शुरू होता है decoder का, जिसको एक एक करके हिंदी वाला सेंटेंस आउटपुट में प्रिंट करना है। So guys, now that encoder का काम खत्म हो गया, अब हम decoder के बारे में बात करेंगे। अब decoder पे हम थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे बिकॉज मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि जो decoder होता है उसका behaviour during the training stage and during the inference stage different होता है, ठीक है। तो मैं बहुत डिटेल्ड डायग्राम के थ्रू आपको पूरा का पूरा वॉक थ्रू दूंगा कि decoder के अंदर क्या चल रहा होता है जब हम inference कर रहे होते हैं। सो, हमारे पास इस पॉइंट पे एनकोडर से प्रोसेस्ड आउटपुट मिल चुका है, हमारे कॉन्टेक्स्ट वेक्टर्स हमारे पास हैं और अब इस स्टेज पे decoder अपना प्रोसेसिंग स्टार्ट करेगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाई दे रही होगी कि भले ही हमने सिर्फ एक एनकोडर ड्रॉ कर रखा है, बट यहाँ पे आपको चार डिकोडर्स दिखाई दे रहे होंगे। ऐसा इसलिए है बिकॉज हम जो decoder की प्रोसेसिंग करते हैं inference स्टेज में वो स्टेप बाय स्टेप होता है और हर स्टेप में आपको एक वर्ड का आउटपुट मिलता है। सो यहाँ पे जो आपको फर्स्ट decoder दिखाई दे रहा है इससे आपको फर्स्ट वर्ड मिलेगा, सेकंड वाले से सेकंड वर्ड मिलेगा, थर्ड वाले से थर्ड वर्ड मिलेगा एंड सो ऑन, ठीक है। तो अब लेट्स डीप डाइव कि decoder कैसे प्रोसेस कर रहा है आउटपुट को। सो, सबसे पहले आप क्या करते हो कि decoder का प्रोसेसिंग स्टार्ट करने के लिए एक स्पेशल टोकन को अंदर भेजते हो। इस स्पेशल टोकन को आप S O S as in start of sentence या फिर सिंपली स्टार्ट बुला सकते हो। ये एस ओ एस जैसे ही decoder को मिलता है, decoder को समझ में आ जाता है कि उसको अब अपना काम शुरू करना है, ठीक है। सो मैं आपको एक डिटेल डायग्राम के थ्रू वॉक थ्रू देता हूँ कि जब आप ये एस ओ एस भेजोगे decoder के अंदर तो एग्जैक्टली क्या चीज़ें होंगी, ठीक है। तो ये रहा हमारा S O S token. Since अभी ये एक इंग्लिश वर्ड है, इसको हमारा मशीन समझ नहीं सकता, तो सबसे पहली चीज़ जो आप करोगे वो ये है कि आप इस वर्ड को वेक्टराइज करोगे, नंबर्स में कन्वर्ट करोगे, और ये काम आपको कौन करके देगा? Embedding layer. So embedding layer में जैसे ही आपका ये वर्ड जाएगा आपको मिलता है एक 512 डायमेंशनल वेक्टर, ठीक है। उसके ठीक बाद आता है पोजिशनल एनकोडिंग लेयर, जिसका काम होता है पोजिशंस एनकोड करना आपकी एम्बेडिंग्स में। हालांकि यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं है, आ, हमारे पास सिर्फ एक ही टोकन है, बट सिंस हम हमेशा पोजीशन एनकोडिंग अप्लाई करते हैं, हम यहाँ पे भी करेंगे। तो हम पोजीशन एनकोडिंग का वेक्टर को इस एम्बेडिंग वेक्टर के साथ ऐड करते हैं, जिससे हमें फाइनली हमारा इनपुट वेक्टर मिलता है, जिसको हम एक्स वन बुलाते हैं, और ये एक्स वन ही फाइनली हमारे decoder के अंदर जाता है। अब अगर आपको याद होगा, decoder के अंदर मेनली तीन ब्लॉक्स होते हैं। First is masked attention block, second is cross attention block, and third is feed forward neural network.
ठीक है, और बीच में ऐड एंड नॉर्म लेयर्स होते हैं। तो हम सबसे पहले अपना इनपुट एक्स वन को भेजेंगे मास्क्ड सेल्फ अटेंशन ब्लॉक में, ठीक है। सो यहाँ पर देखो, ये जो आपको पर्पल ब्लॉक दिखाई दे रहा है ये है आपका मास्क्ड मल्टी हेड, या हमारे केस में सेल्फ अटेंशन बोल रहे हैं हम, बिकॉज हम सिर्फ एक हेड को लेकर के चल रहे हैं, बट जो भी है ये हमारा masked multi head attention block है। अब आपको भी पता है अटेंशन ब्लॉक के अंदर क्या होता है। अटेंशन ब्लॉक के अंदर होते हैं तीन matrices, one is W Q, one is W K and the third one is W V. आप क्या करोगे, आप अपने इस एक्स वन को डॉट प्रोडक्ट कराओगे डब्ल्यू क्यू के साथ, जिससे आपको अपना क्वेरी वेक्टर मिलेगा। आप एक्स वन को डॉट प्रोडक्ट कराओगे डब्ल्यू के के साथ, जिसको आपको, जिससे आपको अपना की वेक्टर मिलेगा। उसके बाद आप एक्स वन को डॉट प्रोडक्ट कराओगे डब्ल्यू वी के साथ, जिससे आपको आपका वैल्यू वेक्टर मिलेगा। अब जैसे ही आपके पास ये तीनों वेक्टर्स आ जाएंगे, आप क्या करोगे, आप अपने क्वेरी और की वेक्टर के बीच में डॉट प्रोडक्ट कराओगे, जिससे आपको एक स्केलर मिलेगा। उस स्केलर के ऊपर आप स्केलिंग करोगे और उसके बाद आप सॉफ्ट मैक्स लगाओगे, जिससे आपको फाइनली आपका अटेंशन स्कोर मिलेगा। ये अटेंशन स्कोर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपका स्टार्ट ऑफ सेंटेंस टोकन खुद के साथ कितना सिमिलर है, राइट? बिकॉज यहाँ पे सिर्फ एक ही टोकन है, तो हम सिमिलैरिटी खुद का खुद के साथ निकालेंगे और फिर उस सिमिलैरिटी को हम मल्टीप्लाई कर देंगे वैल्यू वेक्टर के साथ। माइंड यू, इस पॉइंट पे जितने भी वेक्टर्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये सब के सब 512 डायमेंशन के हैं, ठीक है। एक स्केलर को एक वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करने पे हमें वापस एक स्केलर मिलता है और हम इस स्केलर को बुला रहे हैं Z one, which is again a 512 dimensional vector. तो इस पॉइंट पे हमने, अ, मास्क्ड सेल्फ अटेंशन वाला प्रोसेसिंग कंप्लीट कर लिया है। हमारे ब्लॉक डायग्राम में हमने ये वाला स्टेज कवर कर लिया है और हम इस जगह पे हैं। अब अगला है ऐड एंड नॉर्म लेयर। तो फिर से वापस चलते हैं। इस स्टेज में आप क्या करोगे कि आपके पास ये जो Z1 है इसको आप वापस ऐड कराते हो इस x1 के साथ एक रेजिडुअल कनेक्शन के थ्रू, यू कैन सी, और इन दोनों को ऐड करने से हमें मिलता है z1 डैश। अगेन ये सारे वेक्टर्स 512 डायमेंशन के हैं। और फाइनली आप इस वेक्टर को भेजते हो लेयर नॉर्मलाइजेशन लेयर के अंदर, जहां पर नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस होता है, और इससे आपको फाइनली मिलता है z1 norm. So in short अब हम इस जगह पे हैं, वी आर हियर।
ठीक है, और अब नेक्स्ट हम जाएंगे हमारे क्रॉस अटेंशन ब्लॉक के अंदर। अब क्रॉस अटेंशन इस पूरे आर्किटेक्चर का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, बिकॉज क्रॉस अटेंशन का काम होता है दो गिवन सीक्वेंसेस के बीच में अटेंशन स्कोर्स कैलकुलेट करना। सो, यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हमें जो decoder से सीक्वेंस मिला है, जहाँ पर अभी फ़िलहाल सिर्फ एक टोकन है एस ओ एस, और जो हमारा एनकोडर का सीक्वेंस है वी आर फ्रेंड्स, जिसके कॉन्टेक्चुअल वेक्टर्स हमने एक्सट्रैक्ट कर लिए हैं, हम इन दोनों सीक्वेंसेस के बीच में अटेंशन स्कोर कैलकुलेट करेंगे। इन अ वे हम ये पता करना चाहते हैं कि एस ओ एस, ये जो हमारा टोकन है, ये वी से कितना सिमिलर है, आर से कितना सिमिलर है, फ्रेंड से कितना सिमिलर है। सो, अब होगा ये पूरा calculation inside this cross attention block. So that is why आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे दो जगह से इनपुट आ रहा है, एक आ रहा है नीचे से और एक आ रहा है लेफ्ट से, मतलब एनकोडर से। ठीक है, तो इसका पूरा फ्लो डायग्राम मैं आपको समझाता हूँ अच्छे से। सो, इस पॉइंट पे हम यहाँ पहुँच चुके थे, decoder से लेयर नॉर्मलाइजेशन से हमें जेड वन नॉर्म मिल गया था। अब ये जो ब्लॉक आपको दिखाई दे रहा है ये है आपका क्रॉस अटेंशन ब्लॉक। सो है तो ये भी अटेंशन ब्लॉक, तो इसके अंदर भी तीन मैट्रिसेस हैं, W K, W V, W Q. अब मैंने आपको बता रखा है कि क्रॉस अटेंशन काम कैसे करता है। क्रॉस अटेंशन में होता क्या है कि आप क्वेरी वेक्टर एक्सट्रैक्ट करते हो decoder वाले सीक्वेंस से, और आप कीज और वैल्यूज वेक्टर एक्सट्रैक्ट करते हो एनकोडर वाले सीक्वेंस से। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो तीन वेक्टर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एग्जैक्टली ये वेक्टर्स हैं, ये वाले जो आपको एनकोडर के आउटपुट पे मिले थे। आप इनको वापस भेज रहे हो इसके अंदर। ठीक है, तो मैं एक एक करके आपको बताता हूँ कि हो क्या रहा है। सबसे पहले ये वेक्टर क्रॉस अटेंशन ब्लॉक में जा रहा है और डब्ल्यू क्यू के साथ डॉट प्रोडक्ट हो रहा है, जिससे हमें ये क्वेरी वेक्टर मिल रहा है, क्वेरी ऑफ एस ओ एस। ठीक है, सिंस एक टोकन है तो एक ही क्वेरी वेक्टर होगा। उसके बाद ये तीनों वेक्टर्स क्रॉस अटेंशन ब्लॉक में जा रहे हैं और तीनों का डॉट प्रोडक्ट दो दो बार हो रहा है, एक बार डब्ल्यू के के साथ, एक बार डब्ल्यू वी के साथ। तो जैसे वी वाला वेक्टर जब गया तो उसका डब्ल्यू के के साथ डॉट प्रोडक्ट हुआ, जिससे हमें ये वाला वेक्टर मिला, की वेक्टर। और वी का जब डब्ल्यू वी के साथ डॉट प्रोडक्ट हुआ तो हमें ये वैल्यू वेक्टर मिला। सिमिलरली जब आर गया तो आर से हमें ये की वेक्टर मिला और ये वैल्यू वेक्टर मिला। जब फ्रेंड्स गया तो फ्रेंड से हमें ये की वेक्टर मिला और ये वैल्यू वेक्टर मिला। ठीक है, अब आप क्या करते हो कि आप आपके पास जितने भी की वेक्टर्स हैं और आपके पास जितने भी क्वेरी वेक्टर्स हैं उनके बीच में आप डॉट प्रोडक्ट करते हो। सो इस पॉइंट पे मेरे पास सिर्फ एक क्वेरी वेक्टर है बट तीन की वेक्टर्स हैं, तो हम इस क्वेरी का तीनों की के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे और इससे हमें तीन स्केलर्स मिलेंगे, W one, W two, W three. इन तीनों स्केलर्स को हम स्केल करेंगे स्क्वायर रूट ऑफ डी से और उसके बाद उसके ऊपर हम सॉफ्ट मैक्स लगाएंगे, जिससे हमें फाइनली हमारे वेट्स मिलेंगे और हम उन वेट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। डब्ल्यू वन को मल्टीप्लाई कर देंगे वी के वैल्यू वेक्टर से, डब्ल्यू टू को मल्टीप्लाई कर देंगे आर के वैल्यू वेक्टर से और डब्ल्यू थ्री को मल्टीप्लाई कर देंगे फ्रेंड्स के वैल्यू वेक्टर से। और जब हम ये ऑपरेशन पूरा परफॉर्म करेंगे तो हमें फिर से एक वेक्टर मिलेगा जो हमारा क्रॉस अटेंशन का आउटपुट वेक्टर होगा और उसको हम जेड सी वन बुला रहे हैं, सी फॉर क्रॉस अटेंशन। ठीक है, सो इस पॉइंट पे हम यहाँ पहुंच चुके हैं, इस जगह पे। अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं रेड कलर यूज करता हूँ। हम यहाँ पहुंच चुके हैं। ठीक है, अब इसके बाद भी ऐड एंड नॉर्म लेयर है। सो हम क्या करेंगे, हम ये जेड वन नॉर्म जो है इसको उठा करके ऊपर ले गए रेजिडुअल कनेक्शन से और जेड सी वन में हमने जेड वन नॉर्म को ऐड कर दिया, जिससे हमें जेड सी वन डैश मिला। और फिर इस जेड सी वन डैश को हम नॉर्मलाइज करेंगे with the help of layer normalization, जिससे हमें फाइनली ये वेक्टर मिलेगा which is Z C one norm. So इस पॉइंट पे हम यहाँ पहुंच चुके हैं और अब जो अगला लेयर है वो है feed forward layer. So feed forward वाले ब्लॉक में आपके पास एक फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क होता है और आपके पास जो वेक्टर आ रहा है अभी तक, आप उस वेक्टर को भेज देते हो उस फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क में। वो फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क एक नॉन लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन करता है और उसके बाद फिर आप ऐड और नॉर्म लेयर फिर से अप्लाई करते हो। सो अगेन मैं मेन वाले डायग्राम में जाता हूँ। सो इस पॉइंट पे हम यहाँ पर थे, ये हमारा cross attention plus layer norm का आउटपुट है जेड सी वन नॉर्म। इसको हम भेजेंगे इस न्यूरल नेटवर्क में। मैंने आपको बता रखा है इस न्यूरल नेटवर्क का आर्किटेक्चर क्या है। यहाँ पर एक हिडन लेयर है जो 512 डायमेंशनल आउटपुट एक्सपेक्ट कर रहा है, हमारे वेक्टर्स 512 डायमेंशनल है। फिर यहाँ पर एक हिडन लेयर है जिसमें 2048 न्यूरॉन्स हैं और यहाँ पे जो एक्टिवेशन फंक्शन है वो रेल्यू है। उसके बाद जो आउटपुट लेयर है उसमें 512 न्यूरॉन्स फिर से हैं और उनका जो एक्टिवेशन फंक्शन है वो है लीनियर। सो ये वेक्टर यहाँ पे घुसेगा 512, 1 क्रॉस 512। यहाँ पर अपने पास ये जो वेट्स हैं ये 512 2048 डायमेंशनल है, ये दोनों सेम हो गए, तो हमें मिलेगा एक नया transformed vector one comma two zero four eight. इसमें आप बायस ऐड करोगे, it will still remain one comma two zero four eight. इसके ऊपर आप रेल्यू अप्लाई करोगे, it will still remain one comma two zero four eight. फिर आप इन वेक्टर्स, इन वेट मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई करोगे तो ये है two zero four eight comma पाँच सौ बारह, ये दोनों सेम है, तो वापस हमारा वेक्टर का साइज आ जाएगा वन कॉमा पाँच सौ बारह, जो हम यहाँ से निकाल लेंगे। और ये जो वाई वन दिख रहा है ये आपका आउटपुट है फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क से। ये पूरी चीज़ हम इसलिए कर रहे हैं सो that हम नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर पाएँ हमारे डिकोडर के आउटपुट में। सो इस पॉइंट पे हम यहाँ पहुँच चुके हैं। अब इसके बाद फिर से ऐड एंड नॉर्म लेयर लगेंगे। सो हमने क्या किया, यहाँ से एक रेजिडुअल कनेक्शन बनाया और यहाँ पे जेड सी वन नॉर्म को ले आए और उसको वाई वन के साथ ऐड कर दिया, और जो भी ये एडिशन था उसको हमने लेयर नॉर्म में भेजा, जिससे हमें यहाँ पर फाइनली एक और वेक्टर मिला। ठीक है, इसको हम वाई वन नॉर्म बुला सकते हैं। सॉरी मैं डायग्राम में बनाना भूल गया। सो ये नॉर्मलाइज्ड वेक्टर है और अब हम पहुँच गए हैं इस जगह पे। ठीक है, और इस तरीके से एक सिंगल decoder ब्लॉक का काम खत्म हो गया। बट गेस what, हमारे पास इस तरह के सिक्स ब्लॉक्स हैं। तो एक ब्लॉक का काम खत्म हो गया, पांच और ब्लॉक्स बचे हैं। तो अब ये जो वाई वन नॉर्म है इसको हम इसी तरह के पांच और ऑपरेशंस में या ऑपरेशन साइकिल्स में भेजेंगे और ये सारे ऑपरेशंस रिपीट होंगे। पैरामीटर वैल्यूज डिफरेंट होंगी बट सारे ऑपरेशंस एग्जैक्टली सेम होंगे। और finally fifth I am sorry sixth decoder से जो आउटपुट निकल के आएगा वो भी एक वेक्टर होगा जो 512 डायमेंशन होगा और उसका नाम हमने रखा Y F one norm, F for final. ठीक है, तो वाई फाइनल वन नॉर्म। ठीक है, सो हम इस जगह पे पहुंच गए अब, इस जगह पे। अब यहाँ पे फाइनली हमें आउटपुट प्रिंट करना है, तो उसके लिए हमने एक सेटअप क्रिएट कर रखा है। सेटअप क्या है कि we have a linear layer जिसके ऊपर हमने सॉफ्ट मैक्स लगा रखा है। सो यहाँ से 512 डायमेंशनल इनपुट घुसता है। uh, यहाँ पर 512 क्रॉस वी डायमेंशन का वेट्स रहते हैं। वी क्या है? वी है आपकी वोकेबलरी का लेंथ। आपके हिंदी के सारे वर्ड्स यूनिक वाले जितने मिला लो उनको हम वी बुला रहे हैं। आपके डेटा सेट में जितने भी हिंदी सेंटेंसेस हैं उन सब में जितने भी यूनिक हिंदी वर्ड्स हैं उनको हम वी बुला रहे हैं। और हर वी के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर, I am sorry, her Hindi vocabulary word के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर हमने एक न्यूरॉन ऐड कर रखा है। ठीक है, जिनको हम लॉजिट बुलाते हैं। और जैसे ये ऑपरेशन होता है ये सब एक एक आउटपुट थ्रो करते हैं।
द प्रॉब्लम इज़ कि ये आउटपुट अननॉर्मलाइज्ड होता है, इसलिए आप इसके ऊपर सॉफ्ट मैक्स लगाते हो सो दैट ये नॉर्मलाइज हो जाए और एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्म ले ले, जहाँ पर हमारे पास हर वोकैबुलरी वर्ड के लिए एक प्रोबेबिलिटी आ जाए। जैसे हम के लिए एक प्रोबेबिलिटी आ जाए, दोस्त के लिए एक प्रोबेबिलिटी आ जाए, है के लिए एक प्रोबेबिलिटी आ जाए, और इस तरीके से जितने भी वर्ड्स हैं आपके हिंदी वोकैबुलरी में, आपके डेटा सेट के अंदर, हर वर्ड के कॉरस्पॉन्डिंग एक एक प्रोबेबिलिटी आ जाए। और फाइनली आप क्या करते हो, आप उस वर्ड को पिक करते हो जिसके अगेंस्ट प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट होती है। सो हमारे केस में वो वर्ड है हम। सो इस तरीके से हमारा स्टेप वन जो था, ये जो हमारा स्टेप वन है decoder का, वो कंप्लीट होता है और इस स्टेप से हमें जो आउटपुट मिला है वो है हम। हम is our first word from our auto regressive decoder. अब गाइज यहाँ से मज़ेदार चीज़ शुरू होती है। सो, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि जो decoder है वो ऑटो रिग्रेसिव तरीके से काम करेगा, मतलब वो स्टेप बाय स्टेप आउटपुट निकालेगा। उसने फर्स्ट टाइम स्टेप में हम वर्ड निकाल दिया है एज आउटपुट। अब हम मूव करेंगे सेकेंड टाइम स्टेप पे, ठीक है। और सबसे बड़ा सवाल जो यहाँ पर है वो ये है कि सेकेंड टाइम स्टेप पे इनपुट क्या होगा decoder के लिए। सो यहाँ पे देखो, अब जो आपका इनपुट होगा वो होगा अभी तक जो भी आपके पास टोकन्स हैं। एस ओ एस टोकन आपके पास पहले से था और हम वाला टोकन भी आपके पास आ चुका है। तो अब जो इनपुट आप भेजोगे वो होंगे ये दोनों टोकन्स, एस ओ एस भी भेजोगे, हम भी भेजोगे। और अब ये पूरी चीज़ फिर से रिपीट होगी। The only difference would be कि जहां पिछले टाइम सिर्फ एक टोकन था, इस बारी हम दो टोकन्स लेकर के आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो फिर से मैंने एक डिटेल डायग्राम बना रखा है, I will go through that diagram. So ये देखो, यहाँ से हमने स्टार्ट किया, एस ओ एस और हम को हमने भेजा decoder के अंदर। सबसे पहले हमें मिला एम्बेडिंग, एम्बेडिंग लेयर। तो एम्बेडिंग लेयर क्या करेगा, उसके पास एस ओ एस का एम्बेडिंग तो ऑलरेडी होगा, वो हम का एम्बेडिंग कैलकुलेट करेगा, ठीक है। इससे मुझे दो एम्बेडिंग वेक्टर्स मिलेंगे, ये है एस ओ एस का और ये है आपका हम का। अब इन दोनों में मैं पोजिशनल एनकोडिंग्स ऐड करूंगा, ठीक है, for position zero and position one. और उन दोनों को ऐड करने से अब मुझे फाइनली मेरे दो इनपुट वेक्टर्स मिल गए, एक है एक्स वन और एक है एक्स टू। इस स्टेप में अभी तक जो हमने लास्ट स्टेप किया था उसमें सिर्फ एक ही वेक्टर था, X one, which was corresponding to S O S. But since अब हमारे पास दो टोकन्स हैं तो एक्स वन और एक्स टू आ गया। अब इस एक्स वन और एक्स टू को हम भेजेंगे हमारे फर्स्ट ब्लॉक के अंदर। हमारा फर्स्ट ब्लॉक है ये मास्क्ड मल्टी हेड अटेंशन, ठीक है। सो ये हमारा masked multi head attention block है और सिर्फ सिंस ये अटेंशन ब्लॉक है तो इसके अंदर तीन मैट्रिसेस हैं, W Q, W K, W V, ठीक है। सो हम हर टोकन के लिए तीन वेक्टर्स कैलकुलेट करेंगे। हम एक्स वन के लिए क्वेरी, की और वैल्यू वेक्टर्स कैलकुलेट करेंगे और हम एक्स टू के लिए भी क्वेरी, की, वैल्यू वेक्टर्स कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट पे मेरे पास मेरे दोनों टोकन्स के कॉरस्पॉन्डिंग क्वेरी, की और वैल्यू वेक्टर्स आ चुके हैं। अब आपको पता है कि काम कैसे होता है। आप क्या करोगे, आप पहले वाले वेक्टर की क्वेरी को लोगे और उसको फर्स्ट वाले की से मल्टीप्लाई करोगे या डॉट प्रोडक्ट करोगे और फिर उससे आपको एक नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आप क्यू वन को पकड़ोगे, के टू से करोगे, उससे आपको दूसरा नंबर मिल जाएगा। फिर आप क्यू टू को पकड़ोगे, उसको के वन से करोगे, उससे आपको तीसरा नंबर मिल जाएगा। और फिर आप क्यू टू को पकड़ोगे, के टू से डॉट प्रोडक्ट करोगे, उससे आपको चौथा नंबर मिल जाएगा। सो बेसिकली आप ये मैट्रिक्स कैलकुलेट कर रहे हो, एस ओ एस हम, एस ओ एस हम, ये मैट्रिक्स आप कैलकुलेट कर रहे हो, ठीक है। ये नंबर बता रहा है एस ओ एस का एस ओ एस के साथ सिमिलैरिटी, ये नंबर बता रहा है एस ओ एस का हम के साथ सिमिलैरिटी, ये बता रहा है हम का एस ओ एस के साथ, और ये बता रहा है हम का हम के साथ, ठीक है। अब ये नंबर्स जैसे ही आपको मिलेंगे, आप इनको डिवाइड मारोगे वन बाय रूट डी से, स्केलिंग करोगे, उसके बाद आप लगाओगे soft max. But soft max लगाने के पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करनी पड़ेगी मास्किंग, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप ये मेक श्योर करोगे कि ये जो एस ओ एस वाला टोकन है ये अपने आगे वाले token, future token as in हम को ना देख पाए, वेयर एज हम दोनों को देख सकता है। यही होता था ना अभी तक ट्रेनिंग में। तो आप इस तरीके से मास्किंग करोगे कि आपका ये वाला जो नंबर है ये जीरो हो जाए, ठीक है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स जीरो हो जाए। तो अब क्या होगा कि जब आप एस ओ एस के लिए वेक्टर कैलकुलेट करोगे तो ये पॉइंट टू मल्टीप्लाई होगा वी वन के साथ और जीरो मल्टीप्लाई होगा वी टू के साथ। मतलब ये हुआ कि एस ओ एस की कैलकुलेशन में हम का कोई कंपोनेंट नहीं आएगा। वेयर एज जब आप हम के लिए वेक्टर कैलकुलेट करने जाओगे तो ये पॉइंट वन मल्टीप्लाई होगा वी वन के साथ और ये पॉइंट सिक्स मल्टीप्लाई होगा वी टू के साथ। तो हम में एस ओ एस का भी कंपोनेंट आ रहा है, हम का भी कंपोनेंट आ रहा है। सो ये मास्किंग आपको inference के टाइम में भी करनी होती है। कुछ लोगों को ये डाउट हो जाता है कि मास्किंग inference के टाइम पे नहीं होता है।
बट ऐसा नहीं है। Transformer आर्किटेक्चर में Inference के टाइम पे भी मास्किंग होती है। आइडियली आप ये आर्ग्यू कर सकते हो कि मास्किंग की क्या ज़रूरत है, मेरे पास तो ये दोनों टोकन्स हैं, मेरे पास एस ओ एस पहले से था और हम तो मैंने खुद ही प्रिडिक्ट किया, तो हम एस ओ एस को दिखा तो सकते हैं ना हम वर्ड। बट आप ऐसा नहीं करोगे। आप ऐसा इसलिए नहीं करोगे because आपका जो ट्रेनिंग प्रोसेस था उसके दौरान आपने मास्किंग यूज की थी। अब अगर आप प्रिडिक्शन के टाइम पे मास्किंग यूज नहीं करोगे अगर, तो एक तरीके से डेटा में शिफ्ट आ जाएगा और उस शिफ्ट के आने से आपका जो प्रिडिक्शन है उसका क्वालिटी उतना अच्छा नहीं रहेगा। सो सिंपल शब्दों में पूरे Machine Learning पे ये एप्लीकेबल है कि जो काम आप ट्रेनिंग डेटा पे करते हो वही सेम काम आप क्वेरी डेटा पे भी करते हो, प्रिडिक्शन के टाइम पे भी करते हो। तो that is why मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो सेल्फ अटेंशन का कैलकुलेशन हो रहा है उसमें मास्किंग इन्वॉल्व है। कल को यहाँ पर एक तीसरा वर्ड आ जाता, मान लो, मान लो यहाँ पे तीसरा वर्ड आ जाता एस ओ एस, हम और दोस्त, एस ओ एस, हम और दोस्त, तो यहाँ पर कुछ नंबर होता, ये जीरो हो जाता, ये जीरो हो जाता। हम एस ओ एस को हम नहीं दिखाते, दोस्त नहीं दिखाते। हम वाले में यहाँ पे एक नंबर होता, यहाँ पे एक नंबर होता, बट ये जीरो हो जाता। हम हमको एस ओ एस दिखाते, हम दिखाते, बट दोस्त नहीं दिखाते because वो फ्यूचर टोकन है, और दोस्त के लिए ये तीनों नंबर्स होते because दोस्त सबसे लास्ट में आए। तो मास्किंग का concept will be valid while inferencing as well, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो जो भी है, इन दो कैलकुलेशंस की वजह से आपको फिर से दो मैट्रिसेस मिलेंगे, one is Z one and one is Z two. ये आपका आउटपुट है मास्क्ड सेल्फ अटेंशन वाले ब्लॉक का, मतलब हम अपने डायग्राम में यहाँ आ चुके हैं इस जगह पे। अब फिर से हम करेंगे नॉर्मलाइजेशन। सो ध्यान देना, ये मेरा एक्स वन और एक्स टू हमने भेजा था इस ब्लॉक में, इसको हमने यहाँ से रेजिडुअल कनेक्शन के थ्रू बाहर निकाल लिया यहाँ पे, और उसको हमने वापस ऐड कर दिया जेड वन और जेड टू में, जिससे अब हमारा जो नया आउटपुट है वो है Z one dash Z two dash. Basically ये, अ, ऐड होने के बाद का आउटपुट है। अब ये दोनों गए लेयर नॉर्मलाइजेशन में और इससे हमें मिला normalised output Z one norm Z two norm. So इस पॉइंट पे हम यहाँ पर हैं, इस जगह पे, ठीक है। अब अगली जो चीज़ है वो है क्रॉस अटेंशन। अब जो क्रॉस अटेंशन लेयर है, अ, या ब्लॉक है, उसमें फिर से हम दो अलग सीक्वेंसेस के बीच में अटेंशन स्कोर्स कैलकुलेट करेंगे। तो फिर से क्या होगा, ये जो एनकोडर का आउटपुट है ये भेजा जाएगा, यू कैन सी इस रास्ते ये भेजा जा रहा है और नीचे से हमारे जो दो वेक्टर्स हैं वो आ रहे हैं और हमें इन दो सेट ऑफ वेक्टर्स के बीच में क्रॉस अटेंशन कैलकुलेट करना है। तो लेट मी शो यू ये पूरी चीज़ कैसे होगी। सो, ये देखो यहाँ पर z1 नॉर्म है और यहाँ पे z2 नॉर्म है और ये हमारा एनकोडर का आउटपुट है। दिस इज एनकोडर का आउटपुट। तो फिर से क्या होगा कि आपके एनकोडर वाले वेक्टर्स के हेल्प से हम कीज एंड वैल्यूज निकालेंगे और आपके decoder से ये जो दो वेक्टर्स आ रहे हैं इनसे हम क्वेरीज कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो सिंस यहाँ पे दो वेक्टर्स आ रहे हैं तो हमें दो क्वेरी वेक्टर्स मिलेंगे। सो हुआ होगा क्या, ये z1 नॉर्म का डॉट प्रोडक्ट होगा WQ के साथ और उससे हमें मिलेगा ये query z of Q of SOS। ठीक है, और फिर हम इस वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करेंगे WQ के साथ तो हमें मिलेगा ये क्वेरी वेक्टर हम वाला। ठीक है, फिर हम जब V को भेजेंगे तो V का डॉट प्रोडक्ट होगा WK के साथ और हमें मिलेगा ये वाला वेक्टर की ऑफ V, और फिर V का ही डॉट प्रोडक्ट होगा WV के साथ तो हमें मिलेगा ये वाला vector value of V। Similarly R को भेजेंगे, इससे डॉट प्रोडक्ट होगा तो हमें मिलेगा ये वेक्टर, R को भेजेंगे इससे डॉट प्रोडक्ट होगा तो हमें मिलेगा ये वेक्टर, और सिमिलरली हमें K फ्रेंड्स और V फ्रेंड्स मिलेगा। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, हमारे पास जितने भी क्वेरी वेक्टर्स हैं जो कि दो हैं और हमारे पास जितने भी की वेक्टर्स हैं जो कि तीन हैं, इनके बीच में हमें मल्टीप्लिकेशन करना है। ठीक है, तो हम Q हम का multiplication as in dot product करेंगे V वाले की के साथ, R वाले की के साथ और फ्रेंड्स वाले की के साथ, जिससे हमें W11, W12 और W, W one three होना चाहिए, सॉरी ये है W13, W13 मिलेगा। ठीक है, इस मैट्रिक्स में अगर आप ध्यान दो ये तीनों। और फिर जब हम Q S O S का करेंगे तो हमें W21, W22 और W23 मिलेगा। ठीक है, इसको आप ऐसे समझ सकते हो, यहाँ पे V है, यहाँ पे R है, यहाँ पे फ्रेंड्स है, यहाँ पे SOS है और यहाँ पे हम है। ठीक है, तो ये अपने सिमिलैरिटी स्कोर्स आ गए। ऑब्वियसली इनको आप स्केल करोगे और इनके ऊपर आप सॉफ्ट मैक्स लगाओगे।
जिनसे आपको आपके वेट्स फाइनली मिल जाएंगे। और अब आप क्या करोगे, आप ये दो वेक्टर्स कैलकुलेट करोगे, डब्ल्यू वन वन को मल्टीप्लाई करोगे, डब्ल्यू वन वन को मल्टीप्लाई करोगे वैल्यू वेक्टर ऑफ वी से, डब्ल्यू वन टू को मल्टीप्लाई करोगे वैल्यू वेक्टर ऑफ आर से, डब्ल्यू वन थ्री को मल्टीप्लाई करोगे वैल्यू वेक्टर ऑफ फ्रेंड से। तो इससे हमें एक वेक्टर मिलेगा which is this vector Z C one, और फिर हम नीचे वाले इस रो को तीनों वैल्यू वेक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे हमें सेकेंड वेक्टर मिलेगा और वो है ये। सो इस पॉइंट पे हम यहाँ पर हैं, इस जगह पे। अब हम फिर से ऐड एंड नॉर्म करेंगे। सो अगर आप ध्यान दो तो ये इधर से मैंने एक फिर से रेजिडुअल कनेक्शन भेजा है जो कि यहाँ पे आ गया as it is. Z one norm को जेड सी वन से, जेड टू नॉर्म को जेड सी टू से हमने ऐड कर दिया, जिससे हमें जेड सी वन डैश और जेड सी टू डैश मिल गया, जिनको हम फिर से लेयर नॉर्मलाइजेशन में भेजेंगे और हमें normalised Z C one norm, Z C two norm मिल जाएंगे। और अब हम यहाँ पे आ चुके हैं। और अब जो अगला ब्लॉक है वो है फीड फॉरवर्ड ब्लॉक। चलो फिर जल्दी से देखते हैं कि फीड फॉरवर्ड वाले, अ, लेयर में या ब्लॉक में क्या होता है। सो, इस पॉइंट पे हम यहाँ पर आ चुके हैं। Z C one norm, Z two, Z C two norm हमारे दो वेक्टर्स हैं। ये हमारा feed forward neural network architecture है। मैंने जस्ट एक्सप्लेन किया, दो लेयर्स हैं, 2048 न्यूरॉन्स, 512 न्यूरॉन्स। यहाँ पे रेल्यू है और यहाँ पे आपका लीनियर है। तो बिल्कुल सेम तरीके से मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन होगा और इससे हमें फिर से दो वेक्टर्स मिलेंगे, वाई वन और वाई टू। ठीक है, सो हम यहाँ आ चुके हैं। अब फिर से आप ऐड और नॉर्म करोगे तो यू कैन सी हमने ये Z C one norm and Z C two norm को यहाँ भेज दिया और फिर से एडिशन परफॉर्म किया, और जो एडिशन था उसको हमने भेज दिया लेयर नॉर्म के अंदर, और लेयर नॉर्म से हमें नॉर्मलाइज्ड वेक्टर्स मिल गए, Y one norm, Y two norm, दो वेक्टर्स मेरे पास आ चुके हैं। और इस पॉइंट पे हम इस जगह पे हैं। ठीक है, तो ये हुआ एक सिंगल decoder ब्लॉक का काम, बट हमारे पास ऐसे छः ब्लॉक्स हैं, विच मीन्स कि ये सेम प्रोसेस हम पांच और बार रिपीट करेंगे with the same architecture but different parameters. ठीक है, जिससे फाइनली हमें दो वेक्टर्स मिलेंगे, Y F one norm F for final and Y F two होगा F two norm F for final. ठीक है, और अब हम हमारे इस पूरे जर्नी में यहाँ पे आ चुके हैं। ठीक है, अब बस हमें आउटपुट प्रिंट करना है और आउटपुट प्रिंट करने के लिए हम यूज़ करते हैं लीनियर plus softmax layer का कॉम्बिनेशन। अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ होती है कि हमेशा at every time step of the decoder आपको एक सिंगल टोकन का आउटपुट चाहिए होता है, बट आप तो कॉन्स्टेंटली दो वेक्टर्स लेके चल रहे हो। अब अगर आप इन दोनों वेक्टर्स को यहाँ भेज दोगे तो दो टोकन्स प्रिंट होंगे, बट हमें सिर्फ एक टोकन चाहिए। ऑटो रिग्रेसिव प्रॉपर्टी यही कहती है कि हमेशा एट एवरी टाइम स्टेप एक टोकन आउटपुट होना चाहिए। सो इस टाइम स्टेप पे आप क्या करते हो कि ये वाला जो आपका वेक्टर है ये एस ओ एस के कॉरस्पॉन्डिंग है और ये आपका हम के कॉरस्पॉन्डिंग है। अब एस ओ एस के कॉरस्पॉन्डिंग आपने आउटपुट ऑलरेडी पिछले टाइम स्टेप में निकाल लिया था एंड that output was हम। तो अब आप इसको दोबारा यूज नहीं करोगे, आप सिर्फ हम का जो ये वेक्टर है इसको भेजोगे इस नेटवर्क में, इसको नहीं भेजोगे, ठीक है। और फिर आगे वाला ये जो नेटवर्क है ये ठीक वैसे ही काम करेगा, हर लॉजिट के अराउंड एक नंबर का आउटपुट आएगा जो कि अननॉर्मलाइज्ड होगा, उसको आप सॉफ्ट मैक्स में भेजोगे जो कि उसको नॉर्मलाइज कर देगा और एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट कर देगा। और अब आप उस प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में से उस लॉजिट को पकड़ोगे जिसका प्रोबेबिलिटी इज हाईएस्ट, और ऐसा मान के चलते हैं कि जो वर्ड निकल के आ रहा है हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी का वो है दोस्त। तो दोस्त will be the output of time step 2। So यहाँ पे प्लीज़ कंफ्यूज मत होना, ये स्टेप बहुत क्रूशल है। एकदम एंड तक आप सारे वेक्टर्स को लेके चल रहे हो, बट एकदम एन वक्त पे आप सिर्फ आखिरी वाले को आगे भेजते हो, इसको भूल जाते हो, ठीक है। और इस तरीके से आपको आपका सेकंड वर्ड आउटपुट में मिल गया, दोस्त। अब फिर से सोचो अगले टाइम स्टेप पे क्या होगा। अगले टाइम स्टेप में फिर से इनपुट में आप तीन टोकन्स भेजोगे, एसओएस, हम और दोस्त, विच मीन्स ये पूरा प्रोसेस रिपीट होगा, बट हर जगह पे दो के बदले तीन टोकन्स होंगे या तीन वेक्टर्स होंगे। जैसे यहाँ पर दोस्त आ जाएगा, उसकी वजह से यहाँ पर एक और वेक्टर आ जाएगा, यहाँ पर एक और वेक्टर आ जाएगा, यहाँ पर एक और सेट ऑफ क्वेरी की और वैल्यू आ जाएगा, यहाँ पर एक और वेक्टर आएगा, यहाँ पे एक और वेक्टर आएगा, ठीक है। और ये पूरा कैलकुलेशन उस तरीके से एडजस्ट हो जाएगा और हर जगह पे हमें आउटपुट में तीन वेक्टर्स मिलेंगे, ठीक है। मैं ड्रॉ करते जा रहा हूँ, यहाँ तक भी हमें तीन वेक्टर्स मिल रहे हैं और यहाँ पे एक फाइनली तीसरा वेक्टर होगा वाई एफ थ्री नॉर्म, जो कि किसके कॉरस्पॉन्डिंग होगा, दोस्त के कॉरस्पॉन्डिंग। बट अब आप क्या करोगे, आप इसको नहीं भेजोगे, इसको भी नहीं भेजोगे, सिर्फ इसको भेजोगे। और इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें एक वर्ड मिलेगा जो कि होगा है, ठीक है, लाइक दिस। अब लास्ट जो स्टेप है उसमें हम ये चारों टोकन्स भेजेंगे, विच मीन्स अब इस पूरी जर्नी में यहाँ पे है आ जाएगा, यहाँ पे एक और वेक्टर, यहाँ पे एक और वेक्टर, यहाँ पे एक और सेट ऑफ क्वेरी की वैल्यू वेक्टर्स, यहाँ पे एक और वेक्टर, यहाँ पे एक और वेक्टर, एक और वेक्टर, एक और, ऐसा करते करते आप फिर से ऊपर पहुंचोगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा वाई एफ फोर नॉम। और फिर से अब आप क्या करोगे, आप इसको इग्नोर करोगे, इसको इग्नोर करोगे, इसको भी इग्नोर करोगे, सिर्फ इसको भेजोगे और होपफुली इससे आपको मिलेगा एंड ऑफ सेंटेंस। और जैसे ही आपको एंड ऑफ सेंटेंस मिलेगा आपको समझ में आ जाएगा कि आपको अपना Inference प्रोसेस रोक देना है, बंद कर देना है और आपका आउटपुट हो जाएगा हम दोस्त हैं। And this is how transformer inference works. So मैंने बहुत डिटेल्ड डायग्राम, डायग्राम के थ्रू ये पूरा प्रोसेस समझाने की कोशिश की है। रफली जो बड़ा डिफरेंस है वो यही है कि एनकोडर बिल्कुल सेम तरीके से काम करता है, बट जो मेन डिफरेंस आता है वो decoder में आता है। Decoder ट्रेनिंग के टाइम पे नॉन ऑटो रिग्रेसिव तरीके से बिहेव करता है, सारे टोकन्स को एक साथ लेता है, एक साथ आउटपुट जनरेट करता है। वेयर एज Inference के टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव तरीके से काम करता है, एक एक करके टोकन्स को लेता है और एक बार में एक टाइम स्टेप पे एक ही टोकन आउटपुट में देता है। ठीक है, एक दो और इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको जो याद रखनी है वो ये है कि हर अगले टाइम स्टेप में हम टोकन्स बढ़ाते जाते हैं। फर्स्ट टाइम स्टेप में एक टोकन भेजा, सेकंड में दो भेजा, थर्ड में तीन भेजा, फोर्थ में फोर भेजा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सेकंड एक चीज़, मास्किंग होती है, मास्किंग हमेशा काम करेगी, ऐसा मत सोचना कि मास्किंग की ज़रूरत नहीं है। सिंस हमने ट्रेनिंग के टाइम पे मास्किंग यूज़ किया है, आप Inference के टाइम पे भी मास्किंग यूज़ करते हो। बाकी सब कुछ बिल्कुल वैसा ही है जो आपने ट्रेनिंग में पढ़ा। So with that, uh, I am super proud to announce कि we have completed the transformer architecture. बहुत लंबा वक्त लगा, आप लोगों ने भी बहुत पेशेंस दिखाया, so really thankful to you. Uh, अब we will go forwards, uh, will go forward and will discuss more architectures like GPT, BERT और Transformer का फाइन ट्यूनिंग कैसे होता है, ये सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, so, uh, thanks for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करना, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ do subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।